इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तेमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह लें। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करते हैं और आपको कोई साइड इफेक्ट होता है तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी।
Glizid-M O D साठ Tablet S R एक दवा है जो उच्च रक्त शर्करा यानी कि शर्करा के स्तर को नियंत्रित करने में मदद करती है। यह मूत्र के माध्यम से आपके शरीर से अतिरिक्त ग्लूकोज को बाहर निकालने में मदद करता है। यह हार्मोन इंसुलिन के लिए शरीर की प्रतिक्रिया में भी सुधार करता है, जो हमारे शरीर में रक्त शर्करा यानी कि शर्करा के स्तर को विनियमित करने के लिए जिम्मेदार है। इंसुलिन आपके रक्त शर्करा के स्तर को कम करने में मदद करता है और भोजन लेने के बाद उन्हें बढ़ने से रोकता है। आपको इसे तब तक लेते रहना चाहिए जब तक यह निर्धारित हो। रक्त शर्करा के स्तर को कम करना मधुमेह के प्रबंधन का एक अनिवार्य हिस्सा है। यदि आप स्तर को नियंत्रित कर सकते हैं तो आप मधुमेह की गंभीर जटिलताओं जैसे कि किडनी की क्षति, आंखों की क्षति, तंत्रिका समस्याओं और अंगों के नुकसान के जोखिम को कम कर सकते हैं। उचित आहार और व्यायाम के साथ इस दवा को नियमित रूप से लेने से आपको सामान्य, स्वस्थ जीवन जीने में मदद मिलेगी। इस दवा को अपने चिकित्सक द्वारा बताई गई खुराक और अवधि में लें। इसे पूरा निगल लें, इसे चबाएं, कुचलें या तोड़ें नहीं। Glizid-M O D साठ Tablet S R को भोजन के साथ लेना बेहतर होता है। Glizid-M O D साठ Tablet S R दो एंटीडायबिटिक दवाओं का मिश्रण है, ग्लिक्लाजाइड और मेटफॉर्मिन। ग्लिक्लाजाइड एक सल्फोनील्यूरिया है जो रक्त शर्करा को कम करने के लिए अग्न्याशय द्वारा जारी इंसुलिन की मात्रा को बढ़ाकर काम करता है। मेटफॉर्मिन एक बिगुआनाइड है जो लीवर में ग्लूकोज के उत्पादन को कम करता है, आंतों से ग्लूकोज के अवशोषण में देरी करता है और इंसुलिन के प्रति शरीर की संवेदनशीलता को बढ़ाता है।
वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करें। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को टर्न ऑन ऑल नोटिफिकेशन पर सेट करें। धन्यवाद।